Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our YouTube channel ShikshaAlaya. तो आज हम बात करेंगे DSSSB के PRT teachers eligibility criteria को लेकर, जो एक कंफ्यूजन है बच्चों को और जो न्यू चेंजेस किए गए हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर, इन सभी के बारे में, और b.ed को अलाउ किया गया है इस सब के बारे में आज की वीडियो को में हम बात करेंगे। और d.el.ed वालों को अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे TGT के लिए, इसके बारे में भी आज की वीडियो में हम बात करेंगे। और कोशिश यही करेंगे कि आपके सारे डाउट क्लियर कर सकें, लेकिन अगर कुछ रह जाएगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। देखिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम बात करते हैं कि DSSSB की न्यू टीचर्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर, PRT यानी कि प्राइमरी को लेकर। देखिए, प्राइमरी को लेकर अभी कुछ टाइम पहले, और अगर आप PRT की तैयारी कर रहे हैं, अपनी तैयारी को बेहतर करने के लिए आप टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करें। और टेस्ट सीरीज़ अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैं एक प्रेफरेंस आपको दूंगी कि आप परीक्षा एप्लीकेशन पर आप जाकर इस टेस्ट सीरीज़ को परचेज़ कीजिए। टेन प्रैक्टिस सेट्स आपको आपको दिए जाएंगे, जिसमें कि जो न्यू न्यू पैटर्न है उस चीज़ को ध्यान में रख के ये टेस्ट सीरीज़ बनाई गई हैं, ताकि आपकी तैयारी को और बेहतर किया जा सके। ठीक है, और यहाँ तक कि अगर आप शिक्षा फिफ्टी कोड अप्लाई करेंगे तो शिक्षा फिफ्टी अप्लाई करने के बाद आपको ये कोर्स सिर्फ और सिर्फ वन सेवेंटी फोर रुपीज़ में पड़ेगा। ठीक है, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा, और जिसके बाद ये आपको वन सेवेंटी फोर रुपीज़ में आपको ये कोर्स अवेलेबल होगा। और परीक्षा ऐप का एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, प्लीज़ जाके चेकआउट कीजिए और अपनी तैयारी को और बेहतर इन्हेंस करने के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, ताकि आपको पता लगता रहे टाइम बाय टाइम कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। टाइम पहले ही कोर्ट का एक डिसीजन आया था, जो कि PRT teachers की वैकेंसी थी, forty two by twenty one post code वो था। उस वाली उस पोस्ट कोड पे केस हुआ हुआ था कि PRT वाले PRT वालों b.ed वालों को PRT के लिए एलिजिबल करना चाहिए। तो अभी कुछ ही टाइम पहले मैंने उस पर वीडियो बनाई भी थी, तो कोर्ट ने अलाउ किया गया किया था b.ed वालों को PRT फॉर्म भरने के लिए, लेकिन सिर्फ उन कैंडिडेट्स को अलाउ किया गया था जिन कैंडिडेट ने केस किया था। तो उस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि सिर्फ दो कैंडिडेट को अलाउ करना या फिर जिन्होंने केस किया है सिर्फ उन्हें अलाउ करना, ये अपने आप में एक सफिशिएंट डिसीजन नहीं था। लेकिन उसमें एक, एक केस में ये कहा गया था कि नेक्स्ट हियरिंग में ये क्लियर कर देंगे कि b.ed वाले एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे, उसमें बताया था। तो और ये जो रूल्स होंगे वो 2022 की पोस्ट पर एलिजिबल होंगे, यानी कि अब जो पोस्ट निकलेंगी DSSSB की PRT वाली, उसमें ये रूल्स अप्लाई होंगे। तो जो बच्चे कंफ्यूज थे कि कंफ्यूज हैं कि बीएड वालों को क्यों एलिजिबल कर रहे हैं, तो आपको पहले ही अगर आपने न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2019 अगर पढ़ी है तो उसमें पहले ही ये बात 2019 में ही कह दी थी कि डीएलएड, बीएड और डीएलएड, जेबीटी और ये बीटीसी जितने भी ये जो कोर्सेज हैं इन सबको हटाकर सिर्फ एकमात्र कोर्स करा जाएगा जो कि होगा बीएड, ठीक है, बैचलर्स इन एजुकेशन, ठीक है। तो इसमें आ, कहा गया, ठीक है। तो जब आपका 2019 में ही न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये बात कह दी गई थी तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए। और मैं हमेशा अपनी बात अपनी वीडियोस में ये कहती आई हूँ कि कि कुछ टाइम बाद बीएड वालों को DSSSB में अलाउ किया जाएगा, ठीक है। लेकिन कुछ सर्कमस्टेंसेस ऐसे थे कि नहीं किया गया था, बट अब ऐसा हो गया है कि अब अलाउ कर दिया है। लेकिन कुछ बच्चे जो हैं वो ये क्लेम करना चाह रहे हैं या फिर ये कह रहे हैं कि जब बीएड वालों को पीआरटी के लिए एलिजिबल किया जा रहा है तो जो जेबीटी वाले हैं या फिर कह लीजिए डीएलएड वाले हैं उन्हें टीजीटी के लिए एलिजिबल नहीं क्यों नहीं किया जा सकता? क्रैश कोर्स तो उन्हें भी करवाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये डिसीजन, ये चीज़ मान्य होगी कि पहली बात तो बीएड जो आपका होता है वो ग्रेजुएशन के बाद होता है, यानी कि किसी ना किसी सब्जेक्ट कंसर्न में किसी ने डिग्री ले रखी होती है, उसमें फिर वो बीएड करता है, वही सब्जेक्ट वो सिलेक्ट करता है, उसके बाद वो अपना ग्रेजुएशन, उसके बाद वो अपनी बीएड कंप्लीट करता है। यही अगर हम बात करें डीएलएड या जेबीटी की तो आपका ट्वेल्थ के बाद ही हो जाता है, तो उसमें आपका ग्रेजुएशन का कुछ वो सीन नहीं होता कि आपने क्या लिया है क्या नहीं लिया है। उसमें जस्ट एक आपका प्राइमरी टीचर के लिए आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हुए आपको पढ़ाया जाता है और आपके सब्जेक्ट भी उसी के अकॉर्डिंग होते हैं। तो पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि यहाँ पर इसलिए नहीं अलाउ किया जा सकता कि एक तो ग्रेजुएशन के बाद स्पेसिफिक सब्जेक्ट को सिलेक्ट करके बीएड की जाती है। जैसे कि अगर मैं अपनी कहूँ तो मेरा पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स था तो मैंने बीएड करी, पॉलिटिक अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद बीएड कंप्लीट करी, फिर मैंने अपनी मास फिर अपनी मास्टर्स कंप्लीट करी। तो ये क्या है, आपने एक सब्जेक्ट कंसर्न में चीज़ें कंप्लीट करी। लेकिन बीएड वाले जो डीएलएड वाले होते हैं उन लोगों वो मोस्टली कोई भी कोर्सेज में अपना नाम कोई भी कोर्सेज या कह लीजिए डिग्री ले लेते हैं, जैसे कि कंसर्न सब्जेक्ट में भी लेते हैं कई लोग, जैसे कि कुछ ऑनर्स की डिग्री लेते हैं। लेकिन यहाँ पर जो स्पेसिफिकली आपको एक चीज़ प्रोवाइड की जाती है वो आपके लिए प्राइमरी टीचर्स के लिए ही प्रोवाइड की जाती है, मतलब उस तरीके से आपको चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। तो पहली चीज़ तो ये, इसलिए एलिजिबल नहीं हो सकते। दूसरी चीज़ ये कि जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी, जैसे कि दो स्टेट्स में अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो चुकी है, केरला और एक शायद महाराष्ट्र है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, बट हाँ मुझे इतना याद है कि महाराष्ट्र और केरला दोनों में ही न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो चुकी है और इन फ्यूचर दिल्ली में हर जगह वो लागू हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो जाएगी तो फिर क्या करेंगे। ऐसा नहीं है कि उन लोगों की डिग्रियों को इनवैलिड कर दिया जाएगा, उन लोगों की डिग्रियों को उनकी वैलिडिटी वैसी ही रहेगी। लेकिन जैसे नए बच्चे जो आएंगे उन लोगों को सिर्फ और सिर्फ उनके पास जो ऑप्शन होगा वो बीएड का ही होगा, ठीक है, वो बीएड का ही होगा, या तो कंबाइंड बीएड कर, जैसे कि बीएलएड होता है चार साल का होता है आपका, तीन साल की आपकी ग्रेजुएशन और एक साल का आपका बीएड, इस टाइप का आपका होता है, ठीक है, बीएलएड है, या तो कंबाइंड कोर्सेज आपके लिए अवेलेबल होंगे या फिर ग्रेजुएशन के बाद बीएड अवेलेबल होगा। इस टाइप की चीज़ें आपको देखने को इन फ्यूचर मिलेंगी, तो कोशिश करते रहें। देखिए आप कर चुके हैं, इन सब चीज़ों में कुछ नहीं रखा कि कौन एलिजिबल होता है कौन नहीं होता है, बात सिर्फ इतनी है कि आपकी तैयारी कैसी है, अपनी तैयारी को बेहतर रखें। कितने लोग एलिजिबल होते हैं, कितने लोग एग्जाम में अपेयर होते हैं, इस सब चीज़ों से आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। अगर आपकी तैयारी बेहतर है तो इंशाल्लाह आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये वीडियो हमारी ख़त्म होती है, थोड़ी सी लंबी हो गई है क्योंकि मुझे समझाने में थोड़ा सा टाइम लग गया, और आप लोग प्लीज़ इस चीज़ को समझिए कि चीज़ें किस तरीके से आपको मैनेज करनी। अगर आपकी तैयारी बेहतर है तो चाहे बीएड वाले एलिजिबल हों चाहे एमएड वाले एलिजिबल हों, आपको कोई फ़र्क पड़ेगा ही नहीं। सिर्फ आपको फ़र्क तब पड़ेगा जब आपकी तैयारी ख़राब हुई। तो प्लीज़ अपनी तैयारी को बेहतर रखें और कोशिश करते रहें। यहाँ पर बीएड वालों के लिए एक डीमेरिट और हो गया, जहाँ तक कि मैं, क्योंकि वो दोनों में एलिजिबल हो गए तो आप वो दोनों की तैयारी करेंगे, जिसमें कि वो फोकस अब दोनों पे रखेंगे। लेकिन जो जेबीटी या फिर डीएलएड वाले, उनके पास एक ही ऑप्शन है, तो वो ज़्यादातर उसी को ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो इंशाल्लाह आपका सिलेक्शन हो जाएगा, don't worry. और कोशिश की करते रहें कि अपनी तैयारी को बेहतर रखें, और सिलेक्शन होना ना होना एक अल्लाह के हाथ में भी है और आपके हाथ में भी है। अपनी तैयारी को बेहतर रखेंगे तो इंशाल्लाह आप ज़रूर सिलेक्ट होंगे। एंड वीडियो यहाँ ख़त्म होती है। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और उस ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, तो आप ज़रूर उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और उस कोर्स को परचेज़ कीजिए। Thank you.